नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे आपका तेह दिल से स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे जो का पानी पीने के फायदे के बारे में पूरी जा नकारी के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखें। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दू अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारा यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे तुरंट सब्सक्राइब करें। क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ही इनफॉर्मटव जानकारी वाले विडियो रोज लेकर आते रहते हैं। शरीर के सुचारू रूप से कार्य करने के लिए कॉलेस्ट्रोल का होना बहुत ही जरूरी है। इससे शरीर की प्रतियक कोशिका जीवित रहती हैं। का, लेस्ट्रॉल के सामन्य स्तर बनाए रखने के लिए जो का पानी बहुत ही फायदेमंद है। इसमें फाइबर की मात्रा ज्यादा होती है, जो कॉलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है और आपके दिल स्वस्त रखने में भी मददकार साबित होता है। दो किडनी की पत्री, अगर देखा जाए तो बदलती खान-पान की आदतों और भाग-दोड की जिंदगी, बाहर का खाना, प्रदूशित पानी और प्रदूशन की वजह से किडनी की बीमारियां बढ़ रही है। किडनी की पत्री भी एक बीमारी है जिससे आध। कतर लोग परेशान रहते हैं। इसके पीरितों की संख्या लगातार बढ़ रही है। जो का पानी किड़नी की पत्री में एक औश्थी के रूप में काम करता है। यदि आप नियमित रूप से एक गिलास जो का पानी पीते हैं तो किड़नी की पत्री की समस्या बाहर निकल जाती है और आपकी किद्नी स्वस्थ रहती है. 3. फाइबर की करे पूर्ती शरीर की पाचन शक्ती को मजबूत रखने के लिए फाइबर की ज्यादा से ज्यादा आवश्यक्ता होती है. अपनी आहार में भारी मात्रा में फाइबर लेन. मतलब शरीर को पोशक तत्वा देना है. जो का पानी आपके फाइबर की आवश्यक्ता को पूरा करेगा. इस पानी का एक गिलास नियमित सेवन फाइबर की आवश्यक्ता की पूर्ती होती है. आपको बता दे की फाइबर कुदरती तरीके से शरीर की सफाई करने में सहायता करता है चार मदुमेह में फाइदेमंद आज मदुमेह के मरीजों की संख्या दिन प्रति दिन बढ़ती जा रही है डाइबिटीज के रोगियों के लिए जौका पानी बहुत ही फाइदेमंद है नियमित रूप से जौका पानी पीने से आपका शुगर लेवल नियंतरण में रह सकता है पांच बजन को घटाए बजन घटाने के लिए जौका पानी बहुत ही फाइदेमंद रहता है करता है और ठंड़त की अनुभूती देता है यह न केवल गर मी में आपको राहत देगा बलकि तेज मसालेदार खाने से आपके पेट में जलन हो रही है तो उसे भी आराम देगा साथ जोडों के दर्द के लिए जोडों के दर्द की समस्या एक सामान्य रोग है जिससे अधिक तर लोग परेशान रहते हैं जो में एक एंटी इंफ्लामेंटरी है जो गटिया और जोडों के दर्द से पीरित लोगों के लिए बहुत ही गुंकारी माना जाता है उम्मीद करते है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी अगर आपको ये वीडियो अन्फॉर्मेटव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेस्बुक और वाट्स अप पर जैसी जगहों पर शेर करना ना भूलें और अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटिट कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर बत करते रहते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों